Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, IGNOU में अक्सर स्टूडेंट्स का ये प्रॉब्लम होता है कि उनके असाइनमेंट मार्क्स को टाइम पर अपडेट नहीं किया जाता और कई बार बहुत टाइम हो जाता है, कई बार तो छः से सात महीने भी हो जाते हैं, लेकिन IGNOU में स्टूडेंट्स के जो असाइनमेंट्स का status है वो भी अपडेट नहीं होता और उनके जो असाइनमेंट्स के मार्क्स हैं वो भी अपडेट नहीं किए जाते। बहुत मिसमैनेजमेंट होता है IGNOU में और स्टूडेंट्स की हर साल यही प्रॉब्लम होती है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे स्टूडेंट्स की असाइनमेंट status दिखाऊँगा जिसके 11 सब्जेक्ट के जो असाइनमेंट status हैं वो एक ही दिन में अपडेट हो गए। तो सबसे पहले तो मैं आपको वो स्टूडेंट का असाइनमेंट status दिखा देता हूँ। तो देखिए, ये स्टूडेंट है, इसके दिसंबर 2023 के जो status है उसको 8 जनवरी को यहाँ पर अपडेट किया गया है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि 8 जनवरी को ही इसके 11 सब्जेक्ट के जो status है उसको यहाँ पर अपडेट कर दिया गया एक ही दिन में। ऐसा वैसे बहुत कम बार होता है कि IGNOU में सारे सब्जेक्ट के जो मार्क्स हैं या फिर status है वो एक ही बार में अपडेट हो जाए, क्योंकि IGNOU में रिजल्ट भी एक एक करके ही आता है कि अभी आपका एक सब्जेक्ट का status अपडेट होगा और कभी आपके एक सब्जेक्ट के ही रिजल्ट आएगा, फिर उसके एक हफ्ते बाद दूसरे सब्जेक्ट का। तो इस तरह से आपने देखा होगा IGNOU में, लेकिन ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है कि एक ही साथ 11 सब्जेक्ट के असाइनमेंट status को अपडेट कर दिया। और जब ये मार्क्स अपडेट होंगे तो ये ऑलमोस्ट 3-4 दिन में सबके मार्क्स अपडेट हो जाएंगे, क्योंकि जो status है वो एक ही दिन में अपडेट हुआ है, तो मार्क्स भी एक ही साथ अपडेट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इस तरह से भी IGNOU में कई बार जो है status अपडेट हो जाता है। आपको ये अगर आपका status अपडेट नहीं है या फिर किसी एक सब्जेक्ट का status काफ़ी टाइम से पेंडिंग है और वो अपडेट नहीं हुआ है, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सीधे अपने रीजनल सेंटर को कांटेक्ट करना है, या फिर आप अगर विजिट कर सकते हैं तो आप अपने रीजनल सेंटर को ज़रूर विजिट करें और अपने रीजनल सेंटर को बता दें कि इस सब्जेक्ट का जो असाइनमेंट है उसका status अपडेट नहीं हुआ है, तो वो लोग आपका status अपडेट कर देंगे। और हो सकता है कि आपका जो status है असाइनमेंट का वो जैसे इनका अपडेट हुआ है तो इस तरह से आपका भी हो जाए अपडेट, तो आपको एटलीस्ट 4 से 5 महीने वेट करना होता है। अगर तब भी अपडेट नहीं होता तो आप अपने रीजनल सेंटर को ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video. Thank you so much.